हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम बात करेंगे केंद्र सरकार की एक नई योजना के बारे में जो कि NEP 2020 के तहत इन्होंने इसको लॉन्च किया है और बहुत इम्पॉर्टेंट योजना है ये हमारे देश के लिए। तो ये जी हाँ, ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग से संबंधित है। ये NEW INDIA LITERACY PROGRAMME, ठीक है, NEW INDIA LITERACY PROGRAMME एक लॉन्च किया है जिसके तहत ये लोग 15 साल से बड़े बच्चों के लिए या 15 साल से बड़े जो युवा हैं या जो बुजुर्ग हैं उनको शिक्षित करने का काम करेंगे। क्योंकि ये माना जाता है कि हमारे देश की कोई भी एक भाषा अगर कोई व्यक्ति समझ के साथ पढ़ और लिख लेता है तो उसे साक्षर माना जाता है। तो इस श्रेणी में जो भी नहीं है उसको इस श्रेणी में लाने के लिए इस योजना को चलाया गया है और ये वॉलंटियर्स के द्वारा चलाई जाएगी। देखिए मैं इसकी साइट पर ही हूँ इस, इस समय ये आपको दिख रहा होगा, ये NEW INDIA LITERACY PROGRAMME NILP नाम है, इसको शॉर्ट में कहेंगे, इसको ऐसे करके भी आता है ये, आप अगर इसकी फुल फॉर्म आए तो इसको याद कर लीजिएगा। और ये 5 साल के लिए है, 2022 से, ये देखिए 2022-23 के सेशन से स्टार्ट होगा, दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस के सेशन तक ये चलेगा, ठीक है, 5 इयर्स के लिए ये। और लगभग 5 करोड़ लोगों को ये लोग जो हैं वो साक्षर करेंगे। और ये लिखा है देखिए, जो नॉन लिटरेट लोग हैं एज फिफ्टीन, एज 15 से एबव या एज 15 के उसमें उनको ये लिटरेट करेंगे। और इसमें 5 इनके कंपोनेंट हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात तो फाउंडेशनल इनकी लिटरेसी एंड न्यूमरेसी है, यानी कि बेस में जो हिंदी पढ़ना आनी चाहिए समझ के साथ, उसके साथ साथ अंकों का ज्ञान भी होना चाहिए समझ के साथ साथ। दूसरा क्रिटिकल लाइफ स्किल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है कि जो चीज़ हम लोग जानना नहीं चाहते, हमारे साथ जो सामान्य वर्ग के जो लोग होते हैं, जैसे जो शिक्षित नहीं होते हैं या जो कम शिक्षित होते हैं, तो उनको इन सब चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए कि फाइनेंशियल लिटरेसी और डिजिटल लिटरेसी, यानी कि सोशल मीडिया और इन सब के बारे में, और हमारे देश की अर्थव्यवस्था के बारे में, लीगल जो ये जो न्यायालय से संबंधित जो भी होते हैं, health care awareness, child care education, family welfare, इन सब के बारे में अच्छी से नॉलेज होनी चाहिए। ये भी पूरा उनको स्किल सिखाया जाएगा उनकी लाइफ का। उसके साथ साथ बेसिक एजुकेशन तो जो हमारे स्कूल में दी जाती है, क्लास 3 टू 5, 6 टू 8, 9 टू 12, ट्वेल्थ तक। ट्वेल्थ तक बच्चा 15-16 साल का होता है, 16-17 साल में माना जाता है। इसीलिए इसके बाद जो लोग, जो लोग फिर भी साक्षर नहीं होते हैं इतनी एजुकेशन के बाद भी, इसीलिए ये प्रोग्राम चलाया गया है। और चौथा है वोकेशनल कोर्स, जिससे कि आपके जो लोकल एम्प्लॉयमेंट आपको मिल सके, जो रोज़गार चलते हैं, स्वरोजगार होते हैं, लघु, लघु उद्योग होते हैं, छोटे छोटे उद्योग आपको करना सिखाया जाए, कुटीर उद्योग आपको करना सिखाया जाए, जिससे कि आप साक्षर हो सके। ये इनका है। इसके साथ साथ कंटिन्यूइंग एजुकेशन में यही है कि इन्होंने क्या करा है कि इसके साथ साथ एडल्ट एजुकेशन, आर्ट में, साइंस में, टेक्नोलॉजी में, स्पोर्ट्स में, इन सब चीज़ों में भी आपको आगे बढ़ाना है। लोकल लर्नर्स का जो है यूज़ करना है, जिन्हें लोकल लोगों को जो चीज़ अच्छे से आती है वो चीज़ आपको, मान लीजिए कोई कल्चरल चीज़ लोकल व्यक्ति को अच्छे से आती है तो वो उस चीज़ में भी इंटरेस्ट बढ़े, उस चीज़ में और लोगों तक वो बात पहुंचाई जाए। फिर formation and involvement of S S H G जो सत्रह जो आपने देखे होंगे सतत विकास के जो लक्ष्य हैं दो हज़ार तीस तक हैं उसका शायद ऐसा कुछ है, तो उनके बारे में भी आपको सजग बनाना, गरीबी दूर कर कैसे करेंगे, साक्षर कैसे बनेंगे, उसके काफ़ी आप देखना जो लक्ष्य हैं उसके, सत्रह लक्ष्य हैं उसके, तो आप वो चीज़ भी देख सकते हैं। इसके साथ साथ इस स्कीम में यह है कि सबसे ज़्यादा ये है कि पंद्रह वर्ष और उससे बड़े जो बच्चे हैं उनको साक्षर बनाना है हर लेवल पर। इनके जो ये पाँच पॉइंट हैं इन पर इन्हें साक्षर बनाना है। इन्होंने ये माना है कि ये जो पाँच पॉइंट है इन पाँचों पॉइंट पे ये साक्षर बनाएंगे इन लोगों को, जिससे कि कोई आगे जो हमारा देश है वो पूर्णतः साक्षर हो, ऐसा ना हो कि आधे लोग साक्षर हैं और आधे लोग साक्षर नहीं हैं इस तरह से। और मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि आ, कोई भी एक भाषा अगर देश का व्यक्ति समझ के साथ पढ़ लेता है और लिख लेता है, है ना, समझ के साथ पढ़ और लिख ले तो वो उसे साक्षर माना जाएगा। लेकिन यहाँ पे समझ के साथ है, याद रखिएगा, ठीक है, समझ के साथ पढ़ और लिख लेगा तो ये तो ये स्कीम बहुत अच्छी है और ये एग्ज़ाम पर्पज़ से भी इसका क्वेश्चन आ सकता है। एक तो ये कि इसका नाम क्या है, NEW INDIA LITERACY PROGRAMME, इसके साथ साथ इसका शॉर्ट नेम आ जाएगा NILP, ये आप देख लीजिएगा। इससे साथ साथ ये कितनी कितनी क्या कहते हैं साल के लिए स्कीम है ये भी आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है दो हज़ार बाईस तेईस के सेशन से लेकर छब्बीस सत्ताईस के सेशन तक चलेगा ये है। इसके साथ साथ कितने एज के लोग और उनसे एबव वालों के लिए ये प्रोग्राम चला है, इसके कौन कौन से फाइव कंपोनेंट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। ये पांचों कंपोनेंट्स आप याद कर लीजिएगा, जिससे कि एग्ज़ाम में अगर इस टाइप का क्वेश्चन आए तो आप कर सकें। तो ये इसी की साइट पे जाके मैंने आपको पूरा दिखाया है यहाँ पे, और ये प्रोग्राम जो है स्टार्ट कर दिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से, और ये NEP 2020 के तहत है, इसको भी याद रखिएगा क्योंकि ये NEP 2020 के तहत एजुकेशन से रिलेटेड बहुत सारे प्रोग्राम स्टार्ट हुए हैं जिनको अब स्टार्ट करना शुरू कर दिया गया है। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो प्रो ये सब्सक्राइब करके ही जाइएगा दोस्तों। इसी तरह की आपको न्यूज़ जो है अपडेट्स मैं करती रहती हूँ। मिलती हूँ अगली वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।